तो hello welcome back to my channel दोस्तों, मैं हूं विनीत और स्वागत करता हूं एक बार फिर से एक नया और बहुत ही ट्रेंडिंग टाइप का Status video में। तो दोस्तों सबसे पहले आप उस वीडियो को देख लीजिए।
दो।
तो गाइस अभी अभी जो आपने वीडियो देखा, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आया होगा और आप इस वीडियो को बनाने के लिए बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। तो अगर आप इस वीडियो को बनाना चाहते हैं तो मेरे इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, तो आप परफेक्टली समझ पाएंगे और सीख पाएंगे कि इस वीडियो को कितना आसान है एडिटिंग करना। चलिए अब आपको ले चलते हैं सीधे Alight Motion application में और इस वीडियो को 4K quality में फुल स्क्रीन में एडिटिंग करके हम लोग सीखने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से सीख लेते हैं दोस्तों।
सो welcome back guys, हम आ गए अपना मोबाइल का होम स्क्रीन पे और मोबाइल का होम स्क्रीन पे आने के बाद सबसे पहले हम लोग को Alight Motion application यहाँ से ओपन कर लेनी होगी। तो चलिए हम लोग ओपन करते हैं। आइदर आप चाहते हैं तो मेरा इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक आपको प्रीसेट मिलेगा सॉन्ग का, मतलब बीट मार्क प्रोजेक्ट मिलेगा, तो उसको आप डायरेक्टली आप डाउनलोड कर लीजिए। तो ये डायरेक्ट आपको यहाँ पे ला के यहाँ पे रीडायरेक्ट कर देगा, डायरेक्ट यहाँ पे आपको ला देगा, ठीक है। तो ये सबसे इजी प्रोसेस होगा, ये सबसे पहले आप यही काम कर लेंगे। यहाँ पे बीट मार्क ऑलरेडी मैं लगा के रखा हुआ हूँ। इसके बाद से सेकंड काम आपको करना क्या है, यहाँ पे एक फ़ोटो को ऐड करना है जिसके ऊपर आप अपना Status video को एडिटिंग करना चाहते हैं, ठीक है। और इस टाइप के वीडियो अभी दोस्तों इंस्टाग्राम रील्स पे बहुत ही तेज़ी से वायरल हो रहा है, तो इसको बनाइए, ट्राई कीजिए। और इस वीडियो का रिक्वेस्ट एक भाई ने मुझे इंस्टा पे डीएम किए थे कि भाई इस वीडियो का एक ट्यूटोरियल लेके आ जाओ जो प्रॉपर समझ में आए और बहुत ही आसानी से हम बना पाएँ। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, ध्यान से देखते रहिएगा। प्लस करेंगे, यहाँ पे मीडिया पे जाएंगे और मीडिया पे जाने के बाद दोस्तों अपना गैलरी से एक फ़ोटो को ऐड कर लेते हैं, ठीक है। तो गाइस ये वाला फ़ोटो मैं ऐड कर लेता हूँ, यहाँ से देख सकते हैं। इस फ़ोटो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, प्लस मेरा टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा। तो आप टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किए तो ज्वाइन कर लो, इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किए हो तो फटाफट से जाके आप फॉलो कर लो। अब आपको करना है कि और इसका फुल वीडियो देखने के लिए दोस्तों इंस्टा पे ऑलरेडी मैं अपलोड कर दिया हूँ, तो आप चाहे तो जाके देख सकते हैं, ठीक है। अब फ़ोटो लाने के बाद डिलीट के राइट साइड में थ्री डॉट का ऑप्शन पे क्लिक करना है दोस्तों। यहाँ से फिल कॉम्पोजिशन एरिया को सिलेक्ट कर देनी है। यहाँ से मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है, थर्ड वाला ऑप्शन लेके थोड़ा सा इसको जूम करके इतना आपको रख देनी है। परफेक्टली हो गया। अब यहाँ से हम लोग को बैक करना है, ठीक है। अब आपको इफेक्ट पे जाना है, एड इफेक्ट पे जाना है और यहाँ से एक ऑप्शन मिल जाता है ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट, इसको ऑन कर लेना है। यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग कर लेंगे। ब्राइटनेस हल्का सा इंक्रीज करेंगे फाइव परसेंट और कॉन्ट्रास्ट को इससे थोड़ा सा ज़्यादा यूज़ करेंगे, ठीक है। इसको टेन परसेंट कर देंगे, परफेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब ध्यान से देखिए, अब आपको फिर से टे-, फ़ोटो पे ही क्लिक रहेगा, इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से ऐड इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से आप मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाएंगे, यहाँ से ऑक्सीलेट का एक ऑप्शन मिल जाता है, इसको सेलेक्ट करना है, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग ले लेंगे, ठीक है। अब ऑक्सीलेट पे क्लिक कर लेने के बाद देख, देखेंगे यहाँ पे सबसे पहले ऑप्शन मिल जाता है एंगल का, तो एंगल पे आपको क्लिक करना है। एंगल पे क्लिक कर लेने के बाद इसको सबसे पहले हम लोग को यहाँ से जीरो कर लेनी है, ठीक है। तो एंगल को सबसे पहले हम लोग जीरो कर रहे हैं, यहाँ पे ध्यान से देखिए, माइनस में नहीं होना चाहिए, प्लस में जैसे कि एकदम एग्जैक्ट जीरो होना चाहिए, ठीक है। तो चलिए यहाँ से मैं ज़ीरो अपना कर लेता हूँ, परफेक्ट हो गया, देख सकते हैं जीरो परसेंट। अब आपको फ्रीक्वेंसी मिलता है दो, बाय डिफ़ॉल्ट दो रहता है, तो इसको आपको करना है क्या है twenty five, zero point two five आपको यहाँ पे करना है, ठीक है। और ये मैग्नीट्यूड जो है ट्वेंटी फाइव, तो ये ट्वेंटी फाइव ही रहेगा। अब अगर वीडियो प्ले करेंगे तो ये देखेंगे फोटो इस साइड, इस साइड, इस left right, left right photo बहुत ही स्मूथली हिलेगा, जो काफ़ी अच्छा लगेगा आपको देखने में, देख सकते हैं बहुत ही अच्छा लग रहा है। अब यहाँ से हम लोग बैक कर लेते हैं, ये काम हम लोग का हो गया है। अब स्लाइड करके लास्ट तक आ जाएंगे, इस फोटो पे क्लिक कर लेंगे, स्पीड पे जाएंगे और इसको ये वाला एरो पे क्लिक करेंगे, आपका फ़ोटो यहाँ तक लग गया, ठीक है। अब यहाँ से, अ, lyrics को लिखना है, तो ध्यान से देखिए, जैसे मैं लिख रहा हूँ उसमें जैसे इफेक्ट लगाऊंगा तो आप बिल्कुल ही ध्यान से देखेंगे, तभी आप लोग परफेक्टली समझ पाएंगे। तो उसके लिए करना क्या है, आपको यहाँ पे लिखना है दो, यहाँ पे सबसे पहले दो पल की थी, ठीक है ना, तो यहाँ पे दो लिखना है, पहले ही दो लिखना है। तो देख सकते हैं यहाँ से मैं एक स्पेस देता हूँ सबसे पहले और यहाँ पे लिखता हूँ दो, हो गया। अब यहाँ से टेक्स्ट कलर पे जाना है दोस्तों, यहाँ से आपको वाइट कलर को चूज़ करना है और रोबोटो, और दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है अलाइनमेंट का, तो इसको एक बार क्लिक करेंगे तो ये बीचों बीच में आ जाएगा, ठीक है, देख सकते हैं यहाँ पे। अब आपको रोबोटो रेगुलर पर क्लिक करना है और इस फॉन्ट का, इस फॉन्ट को ले लेना है, इस फॉन्ट का लिंक आपको आसानी से डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और एटीन पी टी पे क्लिक करना है दोस्तों और इसको इस तरीके से करके बढ़ाना है और इसको आपको रखना है सिक्सटी फोर के करीब में, ठीक है। तो इसको ऐसे करके थोड़ा सा हम लोग और बढ़ा देंगे, परफेक्ट है। अब देखिए ध्यान से, इतना लिख लेने के बाद आपको इस, अ, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाना है, जूम वाले ऑप्शन पे जाके इसको थोड़ा सा इस तरीके से करके बढ़ा लेंगे, ठीक है। अब बढ़ा लेने के बाद आपको करना क्या है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जैसे क्लिक किए इसको अच्छा से एडजस्टमेंट कर देंगे जहाँ पे आपको इस फोटो को, अ, मतलब इस, अ, lyrics को दिखाना चाहते हैं, टेक्स्ट को दिखाना चाहते हैं। परफेक्टली हो गया यहाँ तक आपका काम। अब देखिए दोस्तों ध्यान से देखेंगे, अब ये टेक्स्ट कहाँ तक है, तो यहीं तक है, तो इस टेक्स्ट को यहीं तक रखेंगे, बाकी पार्ट को यहाँ से हम लोग कट कर देते हैं, ठीक है। अब आपको, अ, टेक्स्ट पे क्लिक रहेगा ही ऑलरेडी, बॉर्डर एंड शैडो पे जाना है, थर्ड वाले ऑप्शन पे जाके इसको सिर्फ यहाँ से ऑन कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पे एक शैडो लग जाएगा जो काफ़ी अच्छा लगेगा आपको देखने में, ठीक है।
अब आपको फिर से मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करना है, टेक्स्ट का शुरू में रहना है और यहाँ से ये तीन नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। टेक्स्ट का शुरू में है, यहाँ पे एक प्लस लगा देंगे और टेक्स्ट का लास्ट में एक प्लस लगा देंगे, ठीक है। जो शुरू में प्लस लगाए हैं इसको आपको इस तरीके से करके जूम करना है, देख सकते हैं ऐसे। एक बार देखेंगे टेक्स्ट ऑटोमेटिकली हिलेगा, उससे पहले तो जहाँ से हिल रहा है उससे पहले तक आपको रखना है, ठीक है। तो देख सकते हैं जैसे मैं बता रहा हूँ उससे ध्यान, हाँ देखिए यहाँ पे टेक्स्ट जो है लेफ्ट था ऑटोमेटिकली राइट हो जा रहा है, तो क्या करना है थोड़ा सा इसको जूम आउट कर लेना है। तो ये मेरा हो रहा है फोर सिक्सटी सेवन तक, तो आप अपना देख लीजिएगा कितना तक हो रहा है, उस हिसाब से अपना काम करेंगे, ठीक है। अब इस एरो पे क्लिक करेंगे तो लास्ट में चले आएंगे। अब यहाँ से इसको, अ, लेफ्ट टू राइट करना है, मतलब लेफ्ट टू राइट इधर से करेंगे तो ये देखेंगे छोटा हो रहा है, देख सकते हैं। अब यहाँ से इतना छोटा हो गया, अब इतना ये छोड़ देंगे। अब ये अब इफेक्ट देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आ रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे एक कर्व लगा देना है, तो कर्व वाला ऑप्शन पे जाएंगे, इसको ऐसे इधर टान देंगे और इसको पूरा का पूरा इधर सटा देंगे। परफेक्टली ये काम आपका हो गया, ठीक है। ये देख सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हिल रहा है दोस्तों, तो ये वाला जो इफेक्ट जैसे मैं आपको बताया कि जहाँ से हिल रहा है, हिलने से पहले तक हम लोग को लेना है, हाँ बस यहाँ तक हम लोग को लेना है, क्योंकि ये देख सकते हैं अब आपका स्मूथ लग रहा है देखने में, काफ़ी कमाल का लग रहा है। उम्मीद है यहाँ तक आप बहुत ही क्लियरफुल आसानी से समझे होंगे। अब देखिए करना क्या है, अब आपको करना क्या है, इफेक्ट पे जाना है, एड इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से ब्लर वाला ऑप्शन पे जाना है और यहाँ से गॉसियन ब्लर को लेना है, स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करना है, ठीक है। अब गॉसियन ब्लर पे तो सिलेक्ट कर लिया, अब आपको टेक्स्ट का शुरू में रहना है, एक प्लस लगा देना है और इसको हम लोग को इस तरीके से बढ़ा के आपको थ्री हंड्रेड के करीब में रख देना है, ठीक है। ये परफेक्टली थ्री हंड्रेड रखेंगे और एकदम बीच में आ जाएंगे दोस्तों। यहाँ पे बीचों बीच में आने के बाद टेक्स्ट के बाद यहाँ पे एक और प्लस लगाएंगे, इसको वापस से हम लोग को जीरो कर देनी है, ठीक है। अब देख सकते हैं कुछ इस तरीके से लग रहा है आपका टेक्स्ट। अब इसमें भी एक आपको कर्व लगाना है, तो सेम कर्व यहाँ पे लगा देना है, ऐसे करके ऐसे देख सकते हैं। अब ये दूसरा हुआ। अब, अब, अब एक और इफेक्ट बा-, बाकी है अभी। अब देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आपका टेक्स्ट लग रहा है, जो काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में, ठीक है। अब इस पे क्लिक रहेगा, इफेक्ट पे जाएंगे और यहाँ से अब आपको करना है क्या, एड इफेक्ट पे जाएंगे। इसके बाद से दोस्तों यहाँ पे एक और ऑप्शन आपको मिल जाता है कलर एंड लाइट का, तो कलर एंड लाइट पे जाएंगे। यहाँ पे एक ऑप्शन है, देखेंगे दोस्तों एक्सपोजर एंड गामा, इसको सिलेक्ट करना है, यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करना है, ठीक है। अब एक्सपोजर एंड गामा वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है दोस्तों। क्लिक कर लेने के बाद सबसे पहले ये देख सकते हैं जो है एक्सपोजर का ऑप्शन मिलता है, यहाँ पे एक प्लस लगा देना है और इसको फुल कर देना है, टू पे जाकर रुकेगा, ठीक है, ठीक है। तो टू पे नहीं दोस्तों, अब टू पे काफ़ी ज़्यादा लग रहा है, तो आपको यहाँ पे, अ, वन पॉइंट एट जीरो इसको रखिए। शुरू में आपको वन पॉइंट एट जीरो रखना है। इसके बाद से दोस्तों बीच में आना है, यहाँ पे प्लस करना है और इसको वापस हम लोग को ज़ीरो कर देनी है, ठीक है। तो देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे मैं वापस से मैं ज़ीरो कर दिया, परफेक्ट आपका काम हो गया है। अब ये टेक्स्ट देखेंगे तो कुछ इस तरीके से आपका बन के रेडी हुआ है, जो देखिए काफ़ी कमाल का लग रहा है, ठीक है। अब दो पल रुका है, यहाँ पे नेक्स्ट वर्ड है पल, दो पल रुका, तो यहाँ से कॉपी कर लेना है।
इसके बाद से दोस्तों यहाँ पे दूसरा आपको पेस्ट कर लेना है, यही टेक्स्ट को कॉपी किए हैं, यहाँ से पेस्ट किए हैं। अब इस टेक्स्ट पे क्लिक करना है, एडिट टेक्स्ट पे जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे दो लिख दिए हैं, पल रुका यहाँ पे लिखना है, तो पल लिखते हैं और यहाँ पे रुका लिखते हैं, ठीक है। देख सकते हैं हो गया, दो पल रुका। अब यहाँ से ओके करते हैं। ये टेक्स्ट कहाँ तक है तो देखेंगे दोस्तों यहाँ तक है, तो इस एरो की मदद से आएंगे तो इसी बीट पे ही आके रुकेगा। स्पीड पे जाएंगे और इसको क्लिक कर लेंगे। अब देख सकते हैं आपका दो lyrics जो है कम्प्लीटली बन के रेडी हो गया, जो काफ़ी कमाल का इफेक्ट आपको देखने को यहाँ पे आपको मिल रहा है। देख सकते हैं काफ़ी कमाल का इफेक्ट लग रहा है, ठीक है। ये आपका काम हो जाने के बाद ऐसे ही सारे टेक्स्ट को आपको लिख लेनी है। इसके बाद से इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में एक ब्लैक स्क्रीन, अ, वीडियो मिलेगा पार्टिकल्स, वाइट पार्टिकल्स का, उसको आपको ऐड कर लेना होगा दोस्तों, ठीक है। देख सकते हैं दोस्तों ये वाला वीडियो लेके आ गया। अब इस वीडियो पे क्लिक करना है, मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाएंगे, रोटेशन वाला ऑप्शन पे जाएंगे और इसको माइनस में 90 डिग्री करना है। इसके बाद से स्क्रीन पे कहीं भी एक बार क्लिक कर लीजिए और उसके बाद से आपको करना क्या है, थ्री डॉट पे क्लिक करके फिल कंपोजिशन एरिया सेलेक्ट कर देंगे, ब्लेंडिंग पे जाएंगे उसके बाद और लाइटिंग पे जाएंगे और स्क्रीन को सिलेक्ट कर देंगे, ठीक है। सारे टेक्स्ट लिखने के बाद ये वाला आप काम करेंगे और देखेंगे अगर इधर एक्स्ट्रा पार्ट है तो यहाँ से आप अपना सिंपल सा काटा काट देंगे, ठीक है। अब ये देखेंगे वीडियो तो कुछ इस तरीके से वीडियो प्ले होगा और काफ़ी कमाल का इफेक्ट के साथ टेक्स्ट एनिमेशन वीडियो यहाँ से बन गया। तो मुझे उम्मीद है बहुत ही क्लियरफुल आसानी से इस वीडियो को बनाना आप सीख गए होंगे, समझ गए होंगे। ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो सही में अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर एक लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में भी शेयर करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all. इस वीडियो को सेव करने के लिए शेयर वाला ऑप्शन पे जाएंगे, वीडियो सेलेक्ट रहेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट करेंगे तो वीडियो आपका गैलरी में सेव हो जाएगा दोस्तों।